क्योंकि जिन मुद्दों पर बात होनी चाहिए थी उन मुद्दों पर चर्चा नहीं हो रही थी मनिपूर का महौल आप सबने देखा था मनिपूर की तस्वीरें आप सब के सामने थी वो तस्वीरें जिनें जादा देड़ तक नहीं देखा जा सकता था असल में राउल गांधी जिस तरह से सड़क पर उतरे हैं एक लंबे समय बाद देश का कोई बड़ा नेता सड़कों पर उतर कर जनता के मुद्धों की बात कर रहा है लेकिन भारती जनता पार्टी के लिए जितनी असानी 2019 में थी 24 उतना असान नहीं होने वाला है 19 दिन और 7 राज मनिपूर से जो भारत जोडो नया यात्रा शुरू ही उसकी शुरुआत से ही राजनेतिक महौल बनना शुरू हो गया बारती जनता पार्टी ने जिन मुद्धों को साइड लाइन कर दिया था वो सारे मुद्धे बराजनेतिक विमर्श में है और लोगों की चर्चा में है इसे यात्रा की एक सफलता के तौर भी देखा जा सकता है और विपक्ष की ये सफलता इस देश के नागरिकों की भी सफलता है क्योंकि जिन मुद्धों पर बात होनी चाहिए थी उन मुद्धों पर चर्चा नहीं हो रही थी मनिपूर का महौल आप सबने देखा था मनिपूर की तस्वीरें आप सब के सामने थी वो तस्वीरें जिने ज़्यादा देर तक नहीं देखा जा सकता था वो तस्वीरें जो आपकी आत्मा को जखजोर रही थी स्त्रियों को निर्वस्तर गुमाया जाना, पूरे राज्य में हिंसा का ऐसे फैलना जैसे आहम बात हो, रोज गोली बारी होना, लेकिन एक यात्रा के बाद से मनिपुर के इस मुद्दे को राष्ट्रिय विमर्ष में स्पेस मिला, वो यात्रा मनिपुर से जब बिहार पहु लेकिन वो सारे अनुमान धरे रह गए और यात्रा में भयानक भीड उम्री, लेकिन अब बात बंगाल पहुची भारत जोडो न्यायात्रा की, एक तस्वीर मेरी स्क्रीन पर आपको दिख रही होगी, यह तस्वीर पश्चिम बंगाल में भारत जोडो न्यायात्रा की शु रह जा रहे हैं ये तस्वीर साफ साफ बता रही है कि बंगाल में भारत जोड़ो न्याय अत्रा को भारी जन समर्थन मिल रहा है और यहीं नहीं बंगाल के बाद ये अत्रा फिर से भी आर पहुंचेगी उस समय भी बड़े जन समर्थन और जन सहलाब की उम्मीद जताई जा असल में राउल गांदी जिस तरह से सड़क पर उत्रे हैं एक लंबे समय बाद देश का कोई बड़ा नेता सड़कों पर उतर कर जनता के मुद्दों की बात कर रहा है। और विपक्ष को स्पेस देना खतम कर रही है तो हम सीधे आप से आकर के मिलेंगे और वो सीधे मिलने का दौर ही ये भारत जोड़ो न्याय आत्रा है। आप इस तस्वीर को देखेंगे और इस पूरी आत्रा के वीडियो जो स्क्रीन पर चल रहे हैं वो उस नरेटिव को ध्वस्त कर रहे हैं। बंगाल में जिस तरह से समर्थन मिल रहा है वहासे एक बात तो साफ हो जाती है कि 2024 के चुनाओ का परिणाम जो भी हो लेकिन भारती जनता पार्टी के लिए जितनी असानी 2019 में थी 24 उतना असान नहीं होने वाला है। और कहीं न कहीं यात्रा जिन राज्यों से होकर जा रही है। उन राज्यों में भारती जनता पार्टी की समस्या बढ़ रही है। रहुल गांदी के विचार और इस यात्रा की यथास्तिती पहुँचेगी तो वो नरेटिव जो सेट है वो कहीं न कहीं द्वस्त होगा। जनता से समबाद होता है और रहुल गांदी युवाओं से भी समबाद करते हैं। इस सब के जरी जो महौल बनाने की कोशिश देश में की जा रही है। उद्देगत राजबीती का महौल जिसमें धर्न मुद्दा ना हो, जिसमें मंदिर मस्जिद मुद्दा ना हो, जिसमें हिंदुस्तान पाकिस्तान मुद्दा ना हो, जहां पर मुद्दा रोजगार का हो, युवाओं का हो, स्कूलों का हो, किसानों का हो, देश में धर्म के वीडियो में फिलाल इतना ही आगे की अपडेट्स लेकर हम आपके पास आते रहेंगे तब तक के लिए मॉलिटिक्स को सब्सक्राइब कीजे बेल आइकन दबाईए और बढ़े रहे हैं हमारे साथ बहुत बहुत धन्यवाद